Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज हम लोग करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ में JEE Mains का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जो कि है electrochemistry. सबसे इंपॉर्टेंट भी है और उसी के साथ में थोड़ा टफ साइड में भी बोल सकते हैं। अब ये टफ क्यों हो जाता है? ये टफ इसलिए हो सकता है एग्जाम में क्योंकि इसके जो क्वेश्चंस हैं वो क्या होते हैं, वो थोड़े एक तरीके से टिपिकल लेवल के ऊपर आते हैं, तो वो सॉल्व नहीं होते। अब देखो, आप लोगों को एक JEE Mains का एक बहुत ही शानदार सा फैक्ट बताता हूँ। अगर एग्जाम के अंदर हर किसी स्टूडेंट को फाइव आवर्स का टाइम दे दिया जाए, तीन घंटे की जगह पर पाँच घंटे दे दिया जाए, तो जो नंबर ऑफ स्टूडेंट जो कि इस पेपर को सॉल्व कर पाएंगे वो थ्री टाइम्स हो जाएंगे। क्योंकि जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको जो पेपर है उसको सॉल्व करना नहीं जाता, टाइम में पेपर सॉल्व नहीं होता, जिस वजह से क्या होता है पेपर छूट जाता है और अच्छे से स्कोर नहीं कर पाते, एक्यूरेसी कम हो जाती है। लेकिन वहीं पर ही अगर टाइम इंक्रीज कर दे तो वो होगा। लेकिन ये वाला केस कभी नहीं होगा कि आप लोगों को टाइम इंक्रीज कर दिया जाएगा। अब आप लोगों को तीन घंटे हैं उसी में ही सॉल्व करना है और उसी में ही अच्छा स्कोर करना है। तब उसमें स्कोर करने के लिए आप लोगों को टेक्निक्स आनी चाहिए। तो आज की इस वीडियो के अंदर आप लोगों को ये जो क्वेश्चन है इनको टेक्निक से सॉल्व करना सिखाऊंगा। आपको लॉजिकल थिंकिंग के साथ में इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आते हैं इससे ज़्यादा, जैसे कि आप लोगों के ये जो क्वेश्चन है ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चन हैं उनको देख करके बनाए गए हैं, तो आपको ये क्वेश्चन एक बार जरूर से देख लेने चाहिए, ठीक है। अब इसमें जो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आता है वो आता है कि in a hydrogen oxygen fuel cell the combustion of hydrogen occur. तो भैया जब फ्यूल सेल होगा तो सेल में क्या होता है? सेल का मतलब ये होता है कि उसमें अगर कोई भी रिएक्शन होगी तो उससे पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होना चाहिए, ये होता है इसका की पॉइंट। तो अब इसमें क्या क्या दिया हुआ है कि क्यों होती है। सबसे पहला रीजन है कि हीट जनरेट करने के लिए एकदम से गलत रीजन है। दूसरा रीजन ये है कि create a potential difference between the two electrodes. हाँ, ये एकदम से करेक्ट पॉइंट रहेगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, फर्स्ट वाले का जो करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पे बी, इसका एकदम से करेक्ट आंसर है, ठीक है। Then फिर इसके बाद में हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, जो क्या आता है हमारे पास में क्वेश्चन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहा गया वो ध्यान से सुनना। देखो ये वाला जो क्वेश्चन है, अब ये वाला क्वेश्चन जैसे कि इसके अंदर कंडक्टिविटी के बारे में, अब होगा तो ये कंडक्टिविटी के बारे में और इसमें आप लोगों से कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी पूछा गया, तो इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे वो सुनना। अभी इसमें सबसे पहले जैसे जैसे पढ़ते जाओ उसको नोट डाउन करते जाए कि यहाँ पर बोला गया कि जो कंडक्टिविटी है जिसके यूनिट साइमन है is directly proportional to area of vessel. तो आपको क्या करना है कि जो हमारा साइमन है उसको बोल देना है कि किसके प्रोपोर्शनल है भैया, वो डायरेक्टली एरिया ऑफ वेसल जो कि मीटर स्क्वायर में होगा। Then फिर इसके बाद में यहाँ पर concentration of solution in it, तो भैया कंसंट्रेशन क्या होगी, कंसंट्रेशन क्या होगी वो हो जाएगी उसकी, मतलब एक तरीके से कंसंट्रेशन क्या होगी वो हो जाएगी उसकी नंबर ऑफ मोल्स, जिसको कि हम मोल से डिनोट करेंगे, और डिवाइडेड बाय वॉल्यूम। तो अब वॉल्यूम किस में होगी, ये वॉल्यूम हो जाएगी मीटर क्यूब में। तो हम इसको लिख सकते हैं कि जो कंसंट्रेशन होगी वो होगी मोल मीटर की पावर माइनस थ्री, मतलब मीटर क्यूब को इन्वर्स मीटर क्यूब तो फिर यहाँ पर अब हम इसे लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इंटू मोल में ऊपर लिख देंगे, फिर डिवाइडेड बाय यहाँ पर आ गया एम क्यूब। देन फिर इसके बाद में नेक्स्ट में दिया हुआ है कि इस inversely proportional to the length, तो मतलब कि लेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब आपको इसको एम से और मल्टीप्लाई कर देना है। अब आप जिस अब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से जो एस की वैल्यू आएगी तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि S is equal to K into M square into mole into यहाँ पर आ जाएगा एम इंटू एम क्यूब, ठीक है। अब इसके बाद में जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से m से m बच जाएगा और फिर ये हो जाएगा नीचे m स्क्वायर, और यहाँ से k की वैल्यू हम बहुत ही सिंपल तरीके से निकाल सकते हैं, जो कि आप इसको जब ट्रांसफर करेंगे तो k is equal to S M square into mole inverse. तो ये हो गया इसका करेक्ट आंसर। इस तरीके से आपको लिखना है, ये माइनस वन है, ये गलत हो गया, ये माइनस वन है, तो ये हो गया इसका करेक्ट आंसर। देखो अभी इसके अंदर ज़्यादा कुछ भी करने लायक नहीं था, इसमें बस ये सोचना था कि ये जो कंसंट्रेशन है, गलती कहाँ पर हो सकती थी, वो कंसंट्रेशन में हो सकती थी, कंसंट्रेशन किस तरीके से लिखेंगे। फिर उसके बाद में ये जो फॉर्मूला है जो हमने बनाया है इसमें गलती हो सकती थी, तो ऐसी गलती ना हो इसलिए आप लोगों को थोड़ा ध्यान रखना है। अब देखो इसको इरेज करते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, उसके लिए इरेज करने की भी जरूरत नहीं है, थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, आप इसको नोट डाउन कर लेना क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी होती है। देन फिर इसके बाद में हमारे पास में आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसके अंदर की कहा गया कि galvanization is applying a coating of. अब देखो ये जो फेमस क्वेश्चन है, ये फेमस गैल्वेनाइजेशन जो है ये एक बहुत ही ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है। अब इसमें है ना कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि कोटिंग किसकी होती है, और फिर उसी के साथ में कई बार ये भी पूछ लेते हैं कि कोटिंग के साथ में इसके क्या क्या यूजेस होते हैं, किस लिए करा जाता है, और इसके जैसे कि आप लोगों से इसमें प्रोसेस पूछ ली जाएगी कि कौन सी प्रोसेस कैसे होता है। ये तो ये तीन क्वेश्चन इसके लिए आप लोगों को याद हो जाने चाहिए। कोई भी क्वेश्चन करें उसमें देखें कि जैसे कि अब गैल्वेनाइजेशन है तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं वो एक बार में कवर हो जाने चाहिए। तो इस तरीके से आपका सिलेबस बहुत ही जल्दी कवर होगा। तो अब अगर बात करें इसमें galvanization is applying coating of zinc की कोटिंग को ही गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्थ है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या कहा गया है कि आप लोगों के पास में एक सॉल्यूशन है, किसका सॉल्यूशन है, नाइट्रेट मतलब एन आई एन ओ थ्री का सॉल्यूशन है। अब N I N O three twice का सॉल्यूशन है। अब इसके बाद में करना क्या, इलेक्ट्रोलाइज करा गया इसे प्लेटिनियम इलेक्ट्रोड्स के बीच में, जिसके लिए कि जो चार्ज है, अगर हम बात करें कितना चार्ज है वो है 0.1 फैराडे चार्ज, जिसमें क्या करा गया, फ्लो करा गया, जो भी गिवन है वो हमने लिख दिया। देन फिर इसमें बोला गया कि how many moles of N I will be deposit at cathode, तो कैथोड के ऊपर डिपॉजिट होने के लिए कितने मोल्स लगेंगे। तो देखो अब सिंपल से इसकी रिएक्शन लिखेंगे। अब रिएक्शन क्या होगी, रिएक्शन ये होगी कि यहाँ पर हो जाएगा निकल प्लस टू में क्या होगा, यहाँ पर जब दो इलेक्ट्रॉन ऐड होंगे। अब ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमसे बस निकल के बारे में पूछा गया, अगर हमसे नाइट्रेट के बारे में पूछता तो हम इसको लेते, लेकिन निकल के बारे में पूछा है तो इस रिएक्शन को लिखेंगे, ठीक है। अब ये हो गया निकल। तो अब इसको अगर करवाना है, ये रिएक्शन को परफॉर्म करवाना है, तो इसके लिए टू फैराडे क्या है, ये तो है रिक्वायर्ड। ये क्या हो गया भैया, टू फैराडे जो है ये चार्ज तो है रिक्वायर्ड, लेकिन हमें दिया कितना गया है, वो दिया गया है एक फैराडे। जब दो फैराडे चार्ज को हम फ्लो करवाते हैं तो एक मोल बनता है।
दो फेराडे से एक मोल बनता है, लेकिन दिया हुआ कितना है कि भैया 0.1 फेराडे है, तो इसको कलर चेंज करके हम लिख देते हैं कि अब इसको क्या करेंगे। अब इसके अंदर दिया हुआ जब 0.1 फेराडे है तो इससे क्या होगा, इसमें हम ये करेंगे 1 into zero point one divided by two करके इसे जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा इतने नंबर ऑफ मोल्स। तो इसका आंसर आप लोग मेरे को कमेंट से बताइए कि इसका सॉल्व करके कि क्या आंसर आता है। बहुत सारे बच्चे इसमें भी गलती करते हैं, देखते हैं कि इसमें आप लोगों का आंसर क्या आएगा। ए बी सी डी जो भी आंसर आप लोग इसका जरूर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो आता है हमारे पास में क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ जो है ये है कि E M F of cell in terms of the reduction potential is left और राइट इलेक्ट्रोड्स की टर्म्स में बताना है। तो देखो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, लेकिन ये वाला क्वेश्चन मोस्ट कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। अब इसमें कंफ्यूज होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस है। वो चांसेस कैसे हैं, देखो इसमें हमने क्या पढ़ा हुआ है कि अभी जो हमारा पढ़ा हुआ वो ये है कि ई ऑफ सेल मतलब कि इलेक्ट्रोड मतलब कि पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ सेल क्या होता है, वो होता है E of oxidation potential plus of E of reduction potential, ठीक है। अब ये देखो रिडक्शन पोटेंशियल कहाँ पर होगा, रिडक्शन पोटेंशियल होगा कैथोड के ऊपर। अब ये कैथोड कहाँ पे होता है, कैथोड होता है भैया हम क्या बोल सकते हैं, होता है राइट में। इसका कंसेप्ट बस इतना सही है। फिर इसी तरीके से ऑक्सीडेशन किस पर होता है, वो होता है एनोड पर। अब एनोड किधर होता है, वो होता है भैया लेफ्ट में। तो ये हो गया। अब ये इतनी सी बात है। अब इसका क्या करना है, इससे ही पूरी पूरा गेम चेंज होगा। यहां से हम बोल सकते हैं कि E of cell is equal to हम ई ऑफ इसको क्या बोल देंगे, लेफ्ट प्लस ऑफ यहां पर इसको बोल देंगे ई ऑफ राइट, ठीक है। ये हो गया हमारे ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है और ये जो नीचे वाला है ये है रिडक्शन पोटेंशियल। अब ये देखो इसमें बोला गया है कि only and only reduction potential की टर्म्स में लिखेंगे। तो एक बात जो हमें पता है वो ये पता है कि ई नॉट ऑफ यहाँ पर जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होता है वो minus of E naught of reduction potential होता है, मतलब कि potential difference of oxidation potential is negative of reduction potential. तो वही करेंगे। अब इसमें जो लेफ्ट वाला है उसको हम नेगेटिव में लिख देंगे क्योंकि हमें रिडक्शन पोटेंशियल चाहिए, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। तो ये लिख सकते हैं कि E of R minus of E of left, तो ये आ जाएगा इसका आंसर। ये हो गया इसका करेक्ट आंसर। तो इसका जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है सी ऑप्शन, इसका एकदम से करेक्ट है। तो इसके लिए आप लोगों को अप्रोच आनी चाहिए, हर एक चीज़ को थोड़ा डीप में समझेंगे जब भी आप लोगों को समझ में आएगा। देन फिर इसके बाद में आता है question number six. Question number six में क्या कहा गया कि एक सेल रिएक्शन है जिसके अंदर की दो इलेक्ट्रॉन चेंज करा जा रहा है, मतलब कि n is equal to value given है वो है टू, ठीक है, ये लिख दिया हमने। देन फिर इसके बाद में बोला गया कि जो हमारा स्टैंडर्ड ईएमएफ है मतलब कि ई नॉट ऑफ सेल है वो कितना दिया हुआ है, वो दिया हुआ है zero point two nine five volt. फिर इसके बाद में कितना टेम्परेचर दिया हुआ है, टेम्परेचर जो गिवन है वो है 25 डिग्री सेल्सियस। तो हम इसको केल्विन में कन्वर्ट करेंगे। याद रखना कि इसमें डिग्री सेल्सियस में देगा क्वेश्चन में, लेकिन आप लोगों को इसको केल्विन में कन्वर्ट करना है, तो ये हो जाएगा 298 केल्विन, ठीक है। देन फिर इसके बाद में आप आता है कि जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ऑफ रिएक्शन आप लोगों को फाइंड आउट करना है कि जो के की वैल्यू है वो क्या होगी। तो इसके अंदर सॉल्व करना इसे काफ़ी ज़्यादा आसान है। इसमें सबसे पहले हम लगाएंगे कि delta G is equal to minus of N F into E naught, ठीक है। यहाँ से सॉल्व करेंगे तो हमें किसकी वैल्यू मिलेगी, वो मिलेगी डेल्टा जी की, ठीक है। अब हमें डेल्टा जी की वैल्यू मिल गई तो डेल्टा जी का दूसरे वाला फॉर्मूला लगा देंगे, delta G is equal to N, मतलब कि delta G is equal to R T N R T N R T L N of K equilibrium, ठीक है। अब उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर हर एक चीज़ की वैल्यू गिवन है। यहाँ से डेल्टा जी की वैल्यू जो है वो आ जाएगी इक्वेशन नंबर वन से, इसमें इसको पुट करना है, देन फिर आपको इसे सॉल्व करना है, आप लोगों का एकदम से करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो आप लोगों को इसको ध्यान से करिएगा, जो इसका आंसर है वो यहाँ पर डी वाला ऑप्शन इसका एकदम से करेक्ट है, टेन पावर टेन आएगा इसका आंसर। एंटी लॉग लेना पड़ेगा, फिर उसके बाद में आप इसे सॉल्व कर लेंगे। बहुत ही सिंपल सी कैलकुलेशन होगी, एक बार ट्राई करके देखो। देन फिर इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि आप लोगों को अभी इसमें क्या फाइंड आउट करना है। इसमें बताया गया कि एनोडिक हाफ सेल है, उसमें लीड एसिड बैटरी है जिसको कि रिचार्ज करा जाता है 0.5 फेराडे चार्ज है, तो आपको चार्ज गिवन है वो है 0.05 फेराडे। अब उसके बाद में जो amount of P B S O four electrolysed in grams, तो आप लोगों को ग्राम्स में निकालना है कि कितने ग्राम ऑफ ये इलेक्ट्रोलाइज होगा, और इसका मोलर मास दिया हुआ है 303 ग्राम पर मोल। तो अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए यहाँ पर ये जो है P B S O four plus of, यहाँ पर आप लोगों को रिएक्शन याद होनी चाहिए। इस रिएक्शन को लिखने का बस इतना सा पर्पस है कि इसमें टू इलेक्ट्रॉन्स इवॉल्व हैं, तो n is equal to value हो जाएगी, वो हो जाएगी टू। बस इसका पर्पस इतना सा ही है कि इसमें कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हैं, टू, और n की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से टू। अब उसके बाद में हम निकालेंगे कि इसमें कितने नंबर ऑफ मोल हो जाएंगे, तो मोल निकालेंगे सबसे पहले। मोल निकालने के लिए क्या करना होगा भैया, वही पहले वाला काम, 0.05 डिवाइडेड बाई टू। आप बस इतना से याद रख सकते हो कि यहाँ पर ऊपर आता है चार्ज और नीचे आता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो अब देखिए, अब उसके बाद में इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से जो भी आंसर आएगा, देन फिर इसका क्या करेंगे हम लोग, इसमें आप लोगों को बस सिंपल सा इसका जो मास है उसके साथ में मल्टीप्लाई करना और आप लोगों का आंसर आ जाएगा। इसका हाफ करेंगे और यहाँ से मोल के साथ में उसके मोलर मास है जिसको मल्टीप्लाई करेंगे, जो कि हो जाएगा 303 इंटू आप लोगों को क्या करना है, मैं थोड़ा एक बार इसको क्लियर कर देता हूँ, अच्छे से समझ में आएगा। हाँ, अब उसके बाद में हम डायरेक्टली इसे क्या निकालते हैं कि मास कितना होगा। तो भैया मास निकालने के लिए मोल से क्या करते हैं, मास को मल्टीप्लाई कर देंगे तो 303 इंटू यहाँ पर आ जाएगा 0.05 डिवाइडेड बाई टू। आप बस इसको ऐसे सॉल्व करेंगे आपके पास में आंसर आ जाएगा। ज़्यादा कोई इसमें वो वाले क्वेश्चंस नहीं आएंगे, आप लोगों के बस सिंपल से क्वेश्चंस आएंगे, आप लोगों को वो करने होंगे और अच्छे से सॉल्व करने होंगे जब ही होंगे वो। देन फिर इसके बाद में यहाँ पर आता है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया कि calculate the standard cell potential in volts of the cell which of the following, जो कि हमारी ये रिएक्शन है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखो ये वाला जो क्वेश्चन है सिर्फ यही क्वेश्चन नहीं, आगे आने वाले सारे क्वेश्चंस आप लोगों से होने चाहिए। इसमें गिवन है कि यहाँ पर ये इस तरीके से रिएक्शन होती है, ए जी प्लस ऑफ यहाँ पर ये कन्वर्ट हो जाता है एफ ई प्लस थ्री में और उसके साथ में यहाँ पर कन्वर्ट हो जाता है ए जी में। तो अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं, तो देखिए इसके अंदर तीन आप लोगों को, अ, रिएक्शंस मिलेंगी और उनके आप लोगों को डेल्टा जी निकालने हैं। देन फिर उसके बाद में आपको इसे सॉल्व करना होगा। तो सबसे पहली जो रिएक्शन रहेगी वो रहेगी यहाँ पर आप लोगों के एफ ई से, एफ ई प्लस टू से यहाँ पर टू इलेक्ट्रॉन्स इवॉल्व होंगे, तो यहाँ पर एक कन्वर्जन किस में होगा, ये हो जाएगा एफ ई में, ठीक है, इस तरीके से होगा। देन फिर इसके बाद में जो ये तो फर्स्ट रिएक्शन है, फिर इसके बाद में जो सेकंड रिएक्शन होगी वो ये होगी कि यहाँ पे एफ ई प्लस थ्री जो है उसमें तीन इलेक्ट्रॉन्स इवॉल्व होंगे और ये कन्वर्ट हो जाएगा एफ ई में। देन फिर इसके बाद में जो थर्ड रिएक्शन होगी वो होगी कि इसमें ए जी प्लस है वो कन्वर्ट होगा और इसके साथ में वन इलेक्ट्रॉन होगा और ये कन्वर्ट होगा ए जी सॉलिड में, ठीक है, ये होगी रिएक्शन। अब इसमें आप लोगों को इसको इस तरीके से ऐड करना है कि जो इनका डेल्टा जी है वो आप निकाल लेंगे। तो इसको बोल देते हैं कि इसका डेल्टा जी जो है वो है डेल्टा जी वन, इसका है जी टू और इसका है जी थ्री। अब ये तीनों डेल्टा जी हो गई। अब उसके बाद में क्या करोगे, इसमें, इसमें आप लोगों को बस इसको ऐड करना है। अभी एफ ई प्लस थ्री जो है इसको हम रिवर्स करेंगे। अब इसको ही क्यों रिवर्स करेंगे भैया, इसके पीछे का रीज़न ये है कि इसमें ये जो एफ ई प्लस थ्री है इसमें तीन इलेक्ट्रॉन इधर हैं, लेकिन अब जब इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन तीन इलेक्ट्रॉन होंगे, लेकिन उधर नहीं हुए। तो इसको जब हम रिवर्स करेंगे और ऐड करेंगे तो यहाँ पर इसका जो डेल्टा जी है वो minus of delta G two हो जाएगा, ठीक है, minus of delta G two हो जाएगा। और यहाँ से जो इक्विवेलेंट डेल्टा जी आएगा वो आएगा delta G one plus of delta G three minus of delta G two, ठीक है, ये हो गया ओवरऑल डेल्टा जी। देन फिर इसके बाद में आपको क्या करना है, इसका आप।